खेसारी पवन के मिलाप से किसके फैंस नाराज़ हैं, किसके फैंस खुश हैं, इसका सीधा असर पवन खेसारी के गानों पर दिख रहा है। और पवन खेसारी के एक हो जाने से इन दोनों में से सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसका है, ये भी अगर जानना है तो आप इन दोनों के गानों से पता कर सकते हैं। बीते 22 जुलाई को पवन सिंह का बेबी काजल के साथ लावन का, सावन का लास्ट गाना आया था और उसके बाद जुलाई का पूरा महीना निकल गया है। उसके बाद 10 दिन बीत जाने के बाद भी पवन सिंह का अब तक एक भी नया गाना सावन का नहीं आया है। लेकिन खेसारी लाल यादव अकेले ही यूट्यूब का ट्रेंडिंग सेक्शन जाम कर रखे हैं। और आप यूट्यूब पर जाकर देख सकते हैं कि खेसारी का एक साथ तीन तीन गाना यूट्यूब पर ट्रेंड कर रहा है। और ये सब देखकर कहीं ना कहीं लगता है कि खेसारी जो मेहनत करते हैं, उसका असर उनके गानों पर दिखता है। और खेसारी की मेहनत के आगे पावर स्टार, देसी स्टार, चॉकलेटी स्टार का सारा हवा फुस हो जाता है। बाकी जितने भी पावर स्टार, देसी स्टार थे, वो सारे के सारे अब खेसारी के आगे गायब हो गए हैं और किसी का कोई अता पता नहीं चल रहा है। बीच में जब खेसारी अपनी फ़िल्मों में व्यस्त हो गए थे, उस वक्त पावर स्टार अपने पीक पर थे। उस वक्त हर जगह इस बात की चर्चा थी कि अब पवन सिंह एक्टिव हो गए हैं, अब खेसारी लाल यादव का बाज़ार बंद हो गया है, खेसारी का मार्केट समाप्त हो गया है, खेसारी के गाने नहीं बज रहे हैं, खेसारी के गानों पर व्यूज़ नहीं आ रहा है, पवन के आगे अब कोई टिक ही नहीं पा रहा है। लेकिन सच तो ये है कि पवन सिंह सिर्फ़ एक दो महीने के लिए एक्टिव हुए थे, लेकिन अब पवन सिंह अपने पुराने अंदाज में आ गए हैं। और खेसारी के गाने एक साथ तीन तीन गाने जिस तरह से यूट्यूब पर ट्रेंड कर रहे हैं, उसको देखकर लगता है कि पवन सिंह का मार्केट अब बंद हो गया है। खेसारी पवन के एक हो जाने से सबसे ज़्यादा फ़ायदा अगर किसी को हुआ है तो वो है खेसारी लाल यादव। बाकी खेसारी लाल यादव के सावन के कौन कौन से गाने यूट्यूब पर ट्रेंड कर रहे हैं, ये हम आपको आगे की वीडियो में बताएँगे। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। एक तरफ़ जहाँ पिछले दस दिन से पवन सिंह का एक भी गाना नहीं आया है, उसके ठीक उल्टा खेसारी लाल यादव के एक साथ सावन के तीन तीन गाने यूट्यूब पर ट्रेंड कर रहे हैं और खेसारी के सावन के गाने सिर्फ़ यूट्यूब के मेन सेक्शन में ही नहीं, बल्कि म्यूज़िक सेक्शन में भी खेसारी के ही गाने ट्रेंड कर रहे हैं। और ये सब देखकर लगता है कि असली ट्रेंडिंग स्टार तो खेसारी लाल यादव ही है, पवन सिंह तो सिर्फ़ नाम के पावर स्टार है। और जो लोग ये कह रहे थे कि पवन खेसारी के एक हो जाने से यूट्यूबर्स का बाज़ार अब बंद हो जाएगा, उनको हम बता दें कि पवन खेसारी के मिलने के बाद से यूट्यूबर्स का बाज़ार बंद हुआ या नहीं, लेकिन पवन सिंह का बाज़ार अब बंद हो चुका है। क्योंकि दो महीने से लगातार गाने देने वाले पवन सिंह का पिछले दस दिन से एक भी सावन का गाना नहीं आया है, जो कि अपने आप में कितनी शर्म की बात है। विवाद से पहले पवन खेसारी को गायकी के लिए चैलेंज करने वाले पवन सिंह को अब समझ में आ गया होगा कि असली गायक कौन है और किसका गाना असल में यूट्यूब पर ट्रेंड करता है। खैर, खेसारी के गानों पर आते हैं और आपको बताते हैं कि खेसारी के इस महीने के कौन कौन से सावन के गाने यूट्यूब पर ट्रेंड कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं खेसारी के एक दिन पहले आए गाने के बारे में, जिस गाने का नाम है भाँग के सवाद, और जो कि एक दिन पहले वेब म्यूज़िक कंपनी से आया है, जिस गाने पर एक दिन के अंदर लगभग दो मिलियन व्यूज़ है। और ये गाना खेसारी के आम के स्वाद की तर्ज पर है और ये गाना इतना खास है कि यूट्यूब के म्यूज़िक सेक्शन में ये गाना नंबर दो पर ट्रेंड कर रहा है। खैर, अब हम बात करते हैं खेसारी के दूसरे सावन गाने के बारे में जो यूट्यूब पर ट्रेंड कर रहा है।
तो आपको बता दें कि आज से 10 दिन पहले खेसारी का एक और नया गाना आया है, जिस गाने का नाम है फूल बेलपत्ता, और ये गाना भी भोजपुरी की सबसे बड़ी music company web music company से आया है, जिस गाने पर मात्र 10 दिन के अंदर 5 मिलियन से ज्यादा व्यूज है। और खेसारी के इस गाने को दर्शकों का इतना प्यार मिला है कि ये गाना भी यूट्यूब पर चौथे नंबर पर ट्रेंड कर रहा है। ये तो हो गई खेसारी के दो गानों की बात। अब हम आपको बता दें कि पांच दिन पहले खेसारी का एक और नया गाना आया है, जिस गाने का नाम है हिरौआ बम, और ये गाना खेसारी म्यूजिक वर्ल्ड से आया है और पांच दिन के अंदर इस गाने पर डेढ़ मिलियन व्यूज है। ये गाना भी यूट्यूब पर सातवें नंबर पर ट्रेंड कर रहा है। मतलब खेसारी के एक साथ तीन तीन सावन के गाने यूट्यूब पर ट्रेंड कर रहे हैं और ट्रेंडिंग स्टार के डर से पवन सिंह अपना बोरिया बिस्तर बांध कर चले गए हैं, क्योंकि अब उनको साफ पता हो चुका है कि अब पवन सिंह ने ये मान लिया है कि खेसारी की सावन के गीत के मामले में उनको कोई टक्कर नहीं दे सकता है। और जिस जिस तरीके से खेसारी के गाने यूट्यूब पर ट्रेंड कर रहे हैं, वो सब देखकर लग रहा है कि यूट्यूब खेसारी पर मेहरबान हो चुका है। बाकी देखिए, आप समझिए इस बात को कि खेसारी की तारीफ क्यों होनी चाहिए और हम तीन गाना ट्रेंडिंग में आ जाने पर खेसारी की तारीफ क्यों कर रहे हैं। तो खेसारी का तारीफ हम इसलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि खेसारी के एक साथ तीन तीन गाने यूट्यूब पर ट्रेंड कर रहे हैं। इससे पहले भी खेसारी के छह सात गाने एक साथ यूट्यूब पर ट्रेंड किए हैं। दो तीन गानों का एक साथ ट्रेंड करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन हमको लगता है कि खेसारी की तारीफ इसलिए होनी चाहिए क्योंकि खेसारी के सावन के गाने ट्रेंड कर रहे हैं, जिसमें ना कोई अश्लीलता है, ना किसी गाने में कोई गंदा सीन है, ना गाने का बोल गंदा है, ना गाने में कोई गंदा स्टेप है, ना कोई डांस अश्लील है, वीडियो क्वालिटी भी इतना अच्छा है और ना ही इनके गाने में कोई ढोड़ी चोली जैसे शब्दों का इस्तेमाल किया गया है। ऐसे में भक्ति गानों का एक साथ, ऊपर से सावन के गानों का एक साथ तीन तीन गानों का ट्रेंड में आना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। बाकी आपको क्या लगता है, आपकी क्या राय है, आप मेरी बात से कितनी सहमत है, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिलहाल वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं इसी किसी नए वीडियो के साथ, तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।